हेलो नमस्कार, मैं anil sakarwal और कक्षा 11 के syllabus में डे 56 में <clears throat> जिसमें हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ रहे हैं lift me gati. तो इसके लिए हम फॉर्मूला डेराइव करेंगे कि lift में जो गति है वो किस प्रकार से होती है। गति का मतलब ये है कि जब हम lift में होते हैं तो उस समय हमें जो भार है हमारा वो किस प्रकार से महसूस होता है। यानी जब lift गति करती है उस स्थिति में व्यक्ति को अपना भार जो है वो वास्तविक भार से अलग महसूस होता है। नॉर्मली हम जनरली जब lift में जाते हैं तब हम देखते हैं जैसे ही lift रुकी है तब स्थिति सामान्य, जैसे ही lift गति करना शुरू करती है, अगर यदि नीचे की तरफ जाती है या ऊपर की तरफ जाती है तो हमारी बॉडी में एक झटका महसूस होता है। वो झ-, जो झटका महसूस होता है वो परिवर्तित भार के कारण महसूस होता है। यानी हमें हमारा जो भार है वो वास्तव में जितना है उसकी तुलना में अलग महसूस होता है। तो हम बात करेंगे कि lift जब ऊपर जा रही है तो क्या स्थिति होती है, जब lift नीचे आती है तो क्या स्थिति होती है, और सामान्य स्थिति क्या होती है, यदि हम स्वतंत्रतापूर्वक गिरते हैं तो क्या स्थिति होती है, या lift की डोरी टूट जाती है तो क्या स्थिति हो सकती है। वो सारी बातें हम इसमें करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। जैसे हम बात करें कि ये lift है, हम जब भी अपना भार तोलते हैं, किसी तुला पर खड़े होते हैं, तो उस स्थिति में, उस स्थिति में हमारा भार जो है एम जी वो हमेशा नीचे की तरफ काम करता है और प्रतिक्रिया बल ऊपर की तरफ काम करता है। सामान्य स्थिति में क्या होता है कि जो भार है वही प्रतिक्रिया बल के बराबर होता है, R is equal to M G होता है। तो उस स्थिति में भार प्रतिक्रिया बल के इक्वल होता है। लेकिन जब यहाँ इस lift की भी गति होती है तो उस स्थिति में प्रतिक्रिया बल परिवर्तित हो जाता है और जो प्रतिक्रिया बल होता है वही हमारे भार को व्यक्त करता है कितना होगा। तो प्रतिक्रिया बल चेंज हो रहा है, वो किस पे डिपेंड करेगा, वो lift के त्वरण पे डिपेंड करेगा कि lift का त्वरण कितना है, ए कितना है। इसका मतलब इसके लिए परिणामी, परिणामी बल, परिणामी प्रतिक्रिया बल ये कह सकते हैं कि ये होगा आर। अब lift ऊपर की तरफ भी जा सकती है, नीचे की तरफ भी जा सकती है। हम अगर देखें आर के अकॉर्डिंग मान देखें तो जो डब्ल्यू है वो एम जी के बराबर होता है, या ये कहते हैं एफ बराबर एम ए होता है बल का मान। तो R plus minus M A is equal to M G ऐसा हम ले सकते हैं। ये कॉमन इक्वेशन है, वैसे इसकी ज़रूरत नहीं है, ये कॉमन इक्वेशन है R plus minus M A. Plus minus का मतलब क्या है, ए पे डिपेंड करेगा कि ए जो है वो प्लस है या माइनस है। यानी कैसे पता चलेगा, जब lift ऊपर जा रही है तो उस स्थिति में lift की गति ऊपर की तरफ हो रही है, जी हमेशा किधर काम करता है, नीचे की तरफ। यदि हम जी के विपरीत जा रहे हैं और lift में त्वरण है तो वो त्वरण विपरीत है दिशा में, इसलिए वो माइनस में होगा। यदि lift भी नीचे की तरफ ही आ रही है, जी भी नीचे की, जी तो हमेशा नीचे की तरफ कार्य करता ही है, lift भी नीचे की तरफ आ रही है, तो ए क्या हो जाएगा उसी स्थिति में, प्लस में हो जाएगा, ए प्लस में होगा। इसलिए रिजल्टेंट वैल्यू निकालने के लिए हम प्लस माइनस दोनों ले लेते हैं, फिर अलग अलग स्थितियों की बात कर लेंगे कि ऊपर जाते समय क्या होगा, नीचे आते समय क्या होगा। ठीक है, तो ये अपने पास कॉमन इक्वेशन आ गया, R plus minus M A is equal to M G. अब बात करते हैं जब lift ऊपर की तरफ गति करती है, जब पहली कंडीशन ले रहे हैं इसमें, जब lift ऊपर की ओर गतिशील होती है, ये पहली कंडीशन। लेकिन इसके लिए एक बात और ध्यान रखनी है, ऊपर की ओर गतिशील हो रही है किससे, त्वरण ए से। हमें ये ध्यान रखना है, numerical में इस बात का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, हम अगली क्लास में करेंगे 56 में, 57 में सॉरी, कि इसके numerical कैसे होंगे, तो उसमें ये बात बहुत काम आएगी, तो ध्यान रखना आपको त्वरण ए से, त्वरण होना चाहिए। त्वरण का मतलब वेग में परिवर्तन। जैसे lift रुकी हुई है तो इसका वेग ज़ीरो है, जैसे गति करती है तो ज़ीरो से बढ़ता है, तो वेग परिवर्तित होता है, तो इसमें त्वरण उत्पन्न होता है, इसलिए त्वरण वहाँ होना चाहिए, नहीं होगा तो उसका क्या फ़र्क पड़ेगा वो हम बात करेंगे अभी। तो यहाँ से अब हम कंडीशन क्या ले रहे हैं कि lift जो है वो किधर आ रही है, ऊपर की तरफ जा रही है। तो ये हमने इस तरह से मान रखा है कि कोई व्यक्ति lift में प्रतिक्रिया बल ऊपर की तरफ जा लगता है, ठीक है, lift ऊपर की तरफ जा रही है, तो ए किसमें होगा, माइनस में होगा, क्योंकि एम जी किधर काम करता है, नीचे की ओर काम करता है। तो अपने पास परिणामी बल क्या आएगा इसके लिए, R R minus M A is equal to M G. तो वैल्यू क्या आ गई, R is equal to M इधर आके प्लस में आ जाएगा, M G plus M A, तो एम कॉमन आ गया, वैल्यू क्या आ गई, जी प्लस ए। तो परिणामी प्रतिक्रिया बल क्या होगा, क्या होगा, जी में ए का मान और ऐड हो जाएगा, जी में ए का मान और ऐड हो जाएगा। जिससे मान लो नॉर्मल वे में हम माने कि जी का मान 10 है, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर मान सकते हैं, और ए का मान 1 है त्वरण का मान, तो 10 प्लस 1 कितने हो गए, 11 हो गए। तो पहले मान लो भार इसका द्रव्यमान जो है वो 60 के जी है, तो 10 से गुणा करेंगे, एम जी से गुणा करेंगे सामान्य स्थिति में, नॉर्मल वे में, lift के बाहर अगर बात करें या lift रुकी है उसी स्थिति में, तो 60 गुणा 10 600 न्यूटन बल लग रहा है उस पर, प्रतिक्रिया बल। लेकिन जैसे ही अगर lift ऊपर की तरफ गति करेगी तो lift का त्वरण और इसमें जुड़ जाएगा, तो उसी स्थिति में क्या हो गया, मान लो 1 है तो 10 प्लस 1 11 हो गए, ठीक है, ग्यारह को छः से गुणा करेंगे, साठ से गुणा करेंगे तो छः सौ साठ हो गया। तो इस स्थिति में <coughs> व्यक्ति को अपना भार जो है वो अपने वास्तविक भार की तुलना में ज़्यादा महसूस होगा। ये इसका रिजल्ट है जो ध्यान रखना है। इस स्थिति में व्यक्ति को उसका भार वास्तविक भार की तुलना में, वास्तविक भार की तुलना में अधिक महसूस होगा। तो ये हमें ध्यान रखना है कि जैसे ही lift जब ऊपर की तरफ जाती है तो हम अपने आप को भारी महसूस करते हैं। जब lift ऊपर की तरफ जाती है हम अपने आप को भारी महसूस करते हैं, यानी हमें हमारा भार जितना है उसकी तुलना में हमें ज़्यादा महसूस होता है। अब दूसरी कंडीशन की बात करते हैं जब lift नीचे की तरफ आती है। सेकंड कंडीशन लें, जब lift नीचे की तरफ आती है, लेकिन ये बात ध्यान रखनी है, त्वरण है यहाँ ए त्वरण से, ये बात आपको ध्यान रखनी है, त्वरण ए से नीचे की तरफ आती है। तब फिर उसी तरह से बात कर लेते हैं कि ये lift है, इसमें कोई व्यक्ति खड़ा है, उस पर एम जी नीचे की तरफ काम कर रहा है, आर ऊपर की तरफ काम कर रहा है, और lift नीचे की तरफ आ रही है तो ए भी क्या है, प्लस में है। तो परिणामी बल प्रतिक्रिया बल क्या होगा, आर ए का मान प्लस रखेंगे तो एम तो व्यक्ति का द्रव्यमान है, M A is equal to नीचे की तरफ बाहर काम कर रहा है एम जी। तो प्रतिक्रिया बल क्या आएगा, एम ए इधर आके माइनस हो जाएगा, M G minus M A. Value क्या आ गई, एम कॉमन आ गया, जी माइनस ए, यानी वही स्थिति है। तो क्या होगा, जैसे ऊपर हमने एग्जाम्पल लिया कि एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर की त्वरण से ऊपर जा रही है, अब हम मान रहे हैं कि एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से lift नीचे आ रही है, तो दस में से एक घटा देंगे, नौ गए, नौ को साठ से गुणा करेंगे पाँच सौ चालीस न्यूटन। इसका मतलब नॉर्मल वे में तो कितना लग रहा था, छः सौ न्यूटन, अब नीचे की तरफ आ रही है तो कितना लग रहा है, पाँच सौ चालीस न्यूटन। इसका मतलब क्या हो गया, व्यक्ति अपने आप को हल्का महसूस करेगा। इसका मतलब व्यक्ति को अपना भार वास्तविक भार की तुलना में कम महसूस होगा। अतः क्या हुआ, अतः इस स्थिति में, इस स्थिति कौन सी है ये जो ऊपर लिखी गई है, कौन सी, जब lift नीचे आती है, इस स्थिति में व्यक्ति को अपना भार वास्तविक भार से कम प्रतीत होता है या कम महसूस होगा, कम महसूस करेगा, वो अपने आप को हल्का महसूस करेगा। इसका मतलब इसी स्थिति में व्यक्ति अपने आप को हल्का महसूस करेगा। अब आते हैं नेक्स्ट बात लेते हैं नंबर तीन कि जब lift एक समान वेग से ऊपर जाती है या नीचे आती है, ये बात ध्यान रखना, एक समान वेग से, वेग कह दो चाल कह दो, एक समान वेग से ऊपर कह दें या नीचे कह दें, दोनों के लिए सेम है इसलिए अलग अलग नहीं कर रहे, हम एक में बात कर लेते हैं, नीचे आती है। तो इस स्थिति में क्या है, उसकी जो चाल है, उसकी जो वेग है वो एक समान है, चाहे ऊपर जा रही हो और चाहे नीचे आ रही हो, दोनों के लिए बात लागू होगी। तो वही आर और ये एम जी। देखो वेग समान है तो इसका मतलब क्या हुआ, वी का मान क्या हो गया, कांस्टेंट। वी कांस्टेंट है तो त्वरण क्या होता है, डी वी बटे डी टी। ऐसी स्थिति में जब भी वेग निश्चित होता है तो त्वरण हमेशा क्या होता है, ज़ीरो होता है। तो त्वरण ज़ीरो है इसलिए अगर माइनस में लेंगे तो भी क्या होगा, ज़ीरो से मल्टीप्लाई होकर एम ए ज़ीरो हो जाएगा, तो भी कोई इस पर इफेक्ट नहीं पड़ रहा। प्लस में आप ले रहे हो तो भी ज़ीरो है, ज़ीरो को जोड़ रहे हैं तो भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा। इसका मतलब in this condition R will be equal to M G, R इस स्थिति में एम जी के बराबर होगा। यानी ऐसी स्थिति में क्या होगा, व्यक्ति को कोई ज़्यादा कोई अंतर अपने आप में महसूस नहीं होगा। ये स्थिति कब होती है, जैसे ही lift चलती है उस समय तो हमें एक बार झटका महसूस होता है। क्यों होता है, क्योंकि जब lift रुकी हुई है तब तो ज़ीरो है उसका, उसका वेग, और तुरंत ही ज़ीरो से मैक्सिमम हो जाता है, तो उसी क्षण उसमें परिवर्तन होता है, तो उसी क्षण उसमें त्वरण होता है, इसलिए उसी क्षण झटका महसूस होता है। जैसे ही परिवर्तित हो जाता है वेग तो कांस्टेंट हो जाता है, फिर निश्चित वेग से फिर अगर मान लो कंटिन्यू जा रही है फर्स्ट फ्लोर से फोर्थ फ्लोर पे लगातार चल रही है तो वो एक निश्चित वेग से ही चलेगी। ऐसे नहीं है बार बार झटका खाता ही पहुँचे आदमी, ऐसा नहीं होगा। क्या होगा, नॉर्मल वे में फिर वो गति होगी, फिर उसके बाद उसको कोई दिक्कत महसूस नहीं होगी व्यक्ति को। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे ही ज़ीरो से इंक्रीज हुआ तुरंत ही बहुत ही कम समय में वो अपने मैक्सिमम वेग को प्राप्त कर लेते हैं। उसके बाद कांस्टेंट हो गया वेग, वेग कांस्टेंट हो गया तो अब उसमें त्वरण नहीं है, और त्वरण नहीं है तो उस स्थिति में आर इज इक्वल टू क्या है, एम जी है। इसलिए वो झटका उसको एक बार ही महसूस होता है, बार बार नहीं लग रहा उसको, ठीक है। तब दूसरी बार कब लगेगा, जैसे रुकेगी, क्योंकि जैसे ही रुकेगी तो अधिकतम से वापस ज़ीरो होगा, फिर वेग परिवर्तित हुआ, और वेग परिवर्तित होते ही त्वरण उत्पन्न हुआ, त्वरण उत्पन्न होते ही उसको अपना भार परिवर्तित महसूस होगा, परिवर्तित महसूस होगा तो थोड़ा झटका महसूस होगा। तो यानी अगर आपको ये एक समान वर्ड आप ध्यान रखें कि अगर एक समान वर्ड दे रखा है, एक समान वेग से ऊपर जा रही हो lift या नीचे आ रही हो, दोनों ही स्थितियों में क्या होगा, दोनों ही स्थितियों में उस पर कोई अलग इफेक्ट नहीं पड़ेगा, यानी व्यक्ति को अपना भार अपने वास्तविक भार के बराबर महसूस होगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो यहाँ से बात कर लेते हैं, व्यक्ति को अपना भार क्या होगा इस स्थिति में, इस स्थिति में वो lift के बाहर है वैसी स्थिति उसको अंदर होगी। ऐसी स्थिति में, इस स्थिति में व्यक्ति को <coughs> अपना भार वास्तविक भार के बराबर महसूस होगा। ये आ गई बात भी। अब लास्ट बात ले लेते हैं, यदि lift की डोरी टूट जाए, वैसे ऐसा होता नहीं है, lift की डोरी टूट जाए या ये कहते हैं स्वतंत्र गति कह सकते हैं इसको, किसी भी कण की स्वतंत्र पूर्वक गति। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे जब डोरी से बंधी हुई है lift, उस समय तो उसको क्या है बिजली की सहायता से चलाया जा रहा है, नीचे मोटर लगी रहती है, वो उसको फोर्स अप्लाई करती है जिससे वो ऊपर या नीचे जाती है। लेकिन अगर टूट गई वो डोरी, मान लें मान लें टूट गई, तो फिर वहाँ वो क्या हो जाती है, उस इलेक्ट्रिसिटी से, उस मोटर से, उस प्रेशर से, उस फोर्स से फ्री हो जाती है। फिर वो किसके अधीन आती है, गुरुत्वाकर्षण के अधीन, यानी उसकी स्थिति वैसी होती है जैसे अगर हम छत से किसी पत्थर को फेंक दें और वैसे वो lift भी फेंकी हुई की तरह आती है, तो इसका मतलब उसकी जो गति है गुरुत्वीय त्वरण के अधीन होती है। यानी ऐसी स्थिति में क्या होता है, ए और जी बराबर होते हैं, यानी हम उस पर कोई फोर्स नहीं लगा रहे हैं। ऐसी स्थिति में कोई <coughs> जो फोर्स लगता है उस पर वो नेचुरल लगता है, इसका मतलब वो गति जो होती है वो गुरुत्वीय त्वरण के अधीन गति होती है ऐसी स्थिति में। तो गुरुत्वीय त्वरण के अधीन गति होती है, इसका मतलब उस पर जो त्वरण काम करता है वो गुरुत्वीय त्वरण काम करता है। तो इस स्थिति में ए और जी क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। और जैसे ही फ्रीली मोशन होगा वो हमेशा नीचे की तरफ होगा, तो ए पॉजिटिव ही होगा, यहाँ ए बराबर जी होगा क्योंकि जी की डायरेक्शन में ही है, जी के बराबर ही है, इसलिए वैल्यू क्या आ जाएगी, हम ये मान रहे हैं इसके अंदर कि ये कोई lift है, इसमें कोई व्यक्ति खड़ा है और ये जो डोरी है वो टूट गई, टूट गई तो lift नीचे की तरफ आएगी, एम जी तो नीचे की तरफ काम कर ही रहे हैं, तो ये क्या आ जाएगा, ए बराबर क्या हो जाएगा इसमें जी हो जाएगा, ए और जी क्या होंगे, बराबर होंगे। ऐसी स्थिति में आर प्लस एम, ए की जगह क्या रख देंगे, जी रख देंगे, और ये बराबर एम जी तो वही है जो पहले ऊपर चलता आ रहा वही है बराबर जी, तो तो यहाँ से एम जी से एम जी कट गया, आर बराबर क्या आया, ज़ीरो। इसका मतलब क्या हुआ, इस स्थिति में उस पर कोई प्रतिक्रिया बल कार्य नहीं करेगा। सिंपल लैंग्वेज में ये कह सकते हैं, इस स्थिति में व्यक्ति को अपना भार ज़ीरो महसूस होगा।
ठीक है, उसकी साँसें उसके गर्दन से बाहर आती हुई महसूस होगी उसको। इसका मतलब कि इस स्थिति में व्यक्ति को, इस स्थिति में व्यक्ति को अपना भार शून्य महसूस होगा, यानी weightlessness कंडीशन हो जाएगी, भारहीनता की स्थिति हो जाएगी। इसे भारहीनता की स्थिति कहते हैं। तो ये सारी स्थितियाँ नॉर्मल है भी, ध्यान रखनी है, numerical पोर्शन में काफ़ी यूज़ होगी। अगला क्लास में हम जो करेंगे 57 में, उसमें इससे संबंधित एक numerical, एक दो numerical देखेंगे हम करके, तो आपको आइडिया हो जाएगा कैसे पूछे जाते हैं क्वेश्चन। सिंपल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, काफ़ी अलग-अलग तरह की कंडीशंस दे दी जाती हैं, लेकिन हमें ये ध्यान रखना है कि अगर वहाँ गुरुत्वीय त्वरण के अलावा वर्क हो रहा है, कोई व्यक्ति खुद वर्क कर रहा है, ठीक है, कोई मशीन वर्क कर रही है, तो वहाँ त्वरण हो सकता है, तो वो त्वरण ए होगा, वहाँ वो दिया जाएगा। अगर आपको एक समान चाल दे दी तो त्वरण का मान ज़ीरो होगा, उस स्थिति में आर बराबर एम जी होगा, जैसा नॉर्मली लेते हैं। और अगर ऐसा दे दिया जाए स्वतंत्रता पूर्वक कोई कण गिरता है या स्वतंत्रता पूर्वक गिराया जाता है या नीचे आता है, तो उसी स्थिति में क्या होगा, एम ए जो है वो एम जी के बराबर होगा, तो आर का मान ज़ीरो होगा, प्रतिक्रिया बल शून्य कार्य करेगा। और इसी स्थिति को कहते हैं भारहीनता की स्थिति। ये बात आप ज़रूर ध्यान रखें, इस स्थिति को भारहीनता की स्थिति कहते हैं। <clears throat> तो ये बात होगी lift me gati की। तो आपको ये ध्यान रखना है, कॉमन नॉर्मली अगर पूछा जाए तो कि अगर lift ऊपर जाती है तो व्यक्ति अपने आप को भारी महसूस करता है, यानी उसका वेट बढ़ जाता है। बढ़ता एक्चुअल में नहीं बढ़ता है, उसको महसूस बढ़ा हुआ होता है। और जब lift नीचे आती है तो व्यक्ति अपने आप को हल्का महसूस करता है, यानी उस स्थिति में उसका भार जो है वो वास्तविक भार की तुलना में कम प्रतीत होता है। <clears throat> और अगर ये कब होगा, जब त्वरण है वहाँ, और अगर एक समान चाल है, एक समान वेग है, ये कह दिया जाए तो उसी स्थिति में त्वरण नहीं होगा, तो आर बराबर एम जी होगा। वो स्थिति वैसी होगी जैसी व्यक्ति lift के बाहर है, वैसी स्थिति lift के अंदर उसके लिए होगी। और लास्ट कंडीशन जो है वो अगर वो स्वतंत्रता पूर्वक गति होती है, यानी lift की बात करें तो जो मोटर का कनेक्शन है वो हटा दिया जाए, डोरी टूट टूट जाए तो वो बिल्कुल नीचे की तरफ आएगी स्ट्रेट, और वो अंडर ग्रेविटेशन मूव करेगी, तो उसी स्थिति में ए बराबर क्या होंगे, जी होंगे ऐसी स्थिति में, और उसी स्थिति में प्रतिक्रिया बल का मान शून्य हो जाएगा। तो ये आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे numerical, तब तक आप इसको रिवाइज करें, पढ़ते रहें। Thank you.